नमस्कार दोस्तों, हर हर महादेव। जब धन प्राप्ति के सारे उपाय असफल हो जाते हैं तब शिवजी के परम मित्र कुबेर की आराधना शीघ्रता से फल देने वाली होती है और कुबेर और माता लक्ष्मी आपके घर धन जरूर बरसाते हैं। खुद रावण ने अपने सौतेले भाई कुबेर को आराधना के माध्यम से ही प्रसन्न किया था और ऐसा कहा जाता है कि शिव जी की पूजा करने वाले को कुबेर जल्दी ही प्रसन्न हो जाते हैं और अक्षय फल प्रदान करते हैं। समस्त संसार में धन पर कुबेर का वर्चस्व स्थापित है। केवल कुबेर का आशीर्वाद जिसे मिल जाए उसे रुपया पैसा धन दौलत की कमी नहीं होती है। पर इसके लिए आपको सबसे पहले माता लक्ष्मी को मनाना होगा। माता लक्ष्मी के आदेश से ही कुबेर आप पर प्रसन्न होंगे। जानिए क्या है धन प्राप्ति के उपाय। और आप लोग अगर इस वीडियो को पूरा देखेंगे, बिल्कुल भी स्किप ना करेंगे, छोड़कर बिल्कुल मत जाइएगा। आप लोग को सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मिलेगी, सारे उपाय भी सुनने को मिलेंगे। पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा और कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तव्यम, ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव जरूर लिखिएगा और एक लाइक भी दे दीजिएगा। आइए जानते हैं कुबेर और माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के उपाय। सोमवार के दिन हम भगवान शिव की आराधना करके कुबेर और माता लक्ष्मी को अपने घर में आमंत्रित करेंगे। वैसे तो रात के समय प्रतिदिन शिवलिंग के पास दीपक जलाना चाहिए। इस उपाय से भगवान शिव बहुत प्रसन्न होते हैं और सोमवार को यह उपाय करना चाहिए। अगर आप कुछ सोमवार छूट भी गया है तो आने वाले उनमें ही आप भगवान शिव और भोलेनाथ को, कुबेर को और माता लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं। अपने भक्तों के जीवन में कोई भी समस्या शेष नहीं रहने देते हैं। विशेषकर धन से संबंधी समस्या, किसी भी तरीके का विकार, परेशानी, हर तरीके का दुख दूर हो जाता है। मंदिर में प्रवेश करते ही मन ही मन ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें और जब तक मंदिर से बाहर न आएं जाएं, निरंतर जाप करते रहें। यानी चंद्रमा को धारण करने वाले और चंद्रमा के स्वामी हैं, इसलिए चंद्रमा को अनुकूल बनाने के लिए सोमवार के दिन भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए। सोमवार को माता लक्ष्मी को सफ़ेद पदार्थ जैसे चावल से बनी खीर और दूध से बने पकवान का भोग जरूर लगाएं। विष्णु लक्ष्मी के मंदिर में हर सोमवार लाल रंग के फूल की माला या कमल के पुष्प की माला जरूर अर्पित करें। हो सके तो कमल के फूल की माला या फिर आप एक कमल का फूल आप जरूर अर्पित करें। लाल गुलाब माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय हैं तो वो भी आप अर्पित करें। कुबेर महाराज को भी लाल गुलाब बहुत पसंद है, उन्हें भी आप कुबेर महाराज को एक फूल से ही प्रसन्न कर सकते हैं। सोमवार के दिन लक्ष्मी मंदिर में झाड़ू दान जरूर करें, साथ ही अगरबत्ती भी दान करनी चाहिए। घर में सुख शांति व शुद्धता के लिए साल में दो बार हवन जरूर करवाएं।
सोमवार को माता लक्ष्मी के मंदिर में जाकर शंख, कौड़ी, कमल, मखाना, बताशा माँ को अर्पित करें। घर में सुबह शाम माता लक्ष्मी की पूजा करें। माना जाता है कि ऐसा करने से माँ लक्ष्मी आपके ऊपर जल्द ही प्रसन्न हो जाती हैं और कुबेर महाराज को आदेश देती हैं कि उन्हें परिपूर्ण करें धन दौलत और संपन्नता देकर। एक उपाय और करना है, सोमवार के दिन शाम छः बजे से लेकर नौ बजे के बीच इस दिन सूर्यास्त के बाद गाय के घी का दीपक सात बत्ती वाला दीपक होना चाहिए। वह पूजा स्थल में जलाकर ईशान कोण में रख दें। दीपक जलाने के बाद घी में चुटकी भर केसर जरूर मिला दें। पूजा स्थल पर श्रीयंत्र की स्थापना कर गाय के दूध से अभिषेक जरूर करें। अभिषेक वाले दूध से पूरे घर में छिड़काव करें। पंचामृत जैसा आप चंद्रामृत लें उनका, और ऐसा लगातार पाँच सोमवार तक करना चाहिए। इससे माता लक्ष्मी की कृपा से चारों दिशाओं से धन की प्राप्ति होगी और चारों दिशाओं से धन बरसने लगेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। ओम नमः शिवाय।